हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सरस्वती सिंह और आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल maths masti पर। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास में हम देखेंगे रेलवे में पूछे जाने वाले रेलवे में पूछे जाने वाले जो रीजनिंग के पंद्रह क्वेश्चन। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं हम लोग। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित आकृति का 270 डिग्री घड़ी की सुई की दिशा में घूर्णन किया जाए, यानी कि देखिए फ्रेंड्स, एक फिगर दिया गया है जो एक अष्टभुज है, उसमें एक गोला है, गोला में जिसे ये पोर्शन कलर कर दिया गया है, ये वाला पोर्शन जो है कलर किया गया है और कहा जा रहा है कि घड़ी के दिशा में, यानी कि क्लॉकवाइज, घड़ी की दिशा क्या, क्लॉकवाइज में 270 डिग्री घुमाया जाए तो ये कलर किस दिशा में बनेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए ये हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपको सामने दिख रहा है। तो देखिए यदि हम डायरेक्शन बनाएं तो फ्रेंड्स ऐसा हमारा डायरेक्शन होता है। ठीक है, ये हमारा डायरेक्शन होता है, इस यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी 90 डिग्री, यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी 90 डिग्री, यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी 90 डिग्री और यहाँ से यहाँ के बीच की दूरी 90 डिग्री, यानी कि एक गोले में एक चक्कर लगाने पे 360 डिग्री बनता है एंगल, ये आपको पता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए ये वाला पोर्शन जो है यहाँ से 45 डिग्री कलर कर दिया गया है, क्योंकि आपको पता है ये पूरा कितना है 90 डिग्री। ठीक है, ये पूरा जो है 90 डिग्री डिग्री है, लेकिन इसका आधा जो है फोल्ड यहाँ कलर किया गया है और ये इधर का पोर्शन भी होता है क्या 90 डिग्री और इसका भी आधा पोर्शन कलर किया गया है, यानी कि जो ये कलर किया गया है ये भी 90 डिग्री ही आपका कलर किया गया है और कहा जा रहा है कि 270 डिग्री आपको घड़ी की दिशा में घुमा जाए तो ये कलर कहाँ आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आप अभी इसको हम लोग छोड़ देते हैं, यहाँ से देखते हैं 90 आपका ये हो गया, 90 आपका ये हो गया, यानी कि नौ नौ अट्ठारह, पैंतालीस ये हो गया और पैंतालीस ये हो गया, यानी कि जब हम 270 डिग्री घूम जाएंगे, 270 डिग्री घूम जाएंगे, जैसे कि 90 ये हो गया, 90 ये हो गया, 18 और 45 ये और 45 ये आपका 270 हो गया, यानी कि जो अब पोर्शन कलर होगा वो आपका पोर्शन जो होगा ये हो वाला होगा। ठीक है फ्रेंड्स, 270 डिग्री घूमने के बाद हमारा जो कलर कलर होगा वो ये वाला पोर्शन होगा, ये वाला हट जाएगा। यानी चलिए ऑप्शन चेक करते हैं। तो ऑप्शन देखिए ऐसा कुछ सी वाला ऑप्शन दिख रहा है, तो आपका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इसमें कितने आपके आयत है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी नंबर ऑफ रेक्टेंगल आपकी, यानी कि आयत की संख्या इसमें कितनी है ये देखा जाए। तो चलिए फ्रेंड्स काउंट करते हैं। तो हम काउंट करेंगे, देखिए अगर एक खाना को आप काउंट करेंगे फ्रेंड्स तो ये आयत नहीं वर्ग हो जाएगा, और आपके क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है आयत। ठीक है, तो चलिए काउंट किया जाए तो आपका ये एक आयत हो जाएगा, आपका आयत दो खाना मिलके एक आयत हो जाएगा। आपको पता है आयत की लंबाई और चौड़ाई बराबर नहीं होती है, लेकिन वर्ग की लंबाई और चौड़ाई बराबर होती है, तो इसीलिए हम एक खाना नहीं लेंगे, ठीक है। तो एक खाना हम नहीं लेंगे, नहीं तो वर्ग हो जाएगा। और पूछा क्या जा रहा है, आयत। तो देखिए एक आयत हो जाएगा आपका ये दो खाना मिलके, ऐसे ही दो खाना इधर मिलके दो हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और एक बीच वाला जो है वो दो खाना मिलके हो जाएगा तीन हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। फिर एक तीन खाना मिलके एक आयत हो जाएगा, ये हो जाएगा चार, और फिर इधर से एक तीन खाना मिलके हो जाएगा पाँच, ठीक है। और एक सबसे बड़ा वाला, सबसे बड़ा वाला हो जाएगा आपका छः, यानी कि इससे आपके जो आयत बन गए वो आपके छः हो गए, ठीक है फ्रेंड्स। एक आपका क्या हो गया, ये वाला हो जाएगा पूरा दो खाना मिलके, तो ये हो गया क्या आपका सात, ये वाला पोर्शन पूरा मिलके एक क्या हो जाएगा आठ, और ये हो जाएगा आपका ये दो खाना मिलके नौ, और ये दो खाना मिलके ये हो जाएगा आपका दस, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि नंबर ऑफ रेक्टेंगल जो हो जाएगा इस फिगर में आपके दस हो जाएंगे, ठीक है। आपके टेन नंबर ऑफ रेक्टेंगल इस फिगर में हो जाएंगे फ्रेंड्स, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स ये हम तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन में देखिए एक आपको मिरर रखा गया है, वो भी हॉरिजॉन्टल है, ठीक है। और आपको पता है हॉरिजॉन्टल मिरर रखा जाए तो अपर और डाउन चेंज होता है, लेफ्ट और राइट चेंज नहीं होता है, ये आपको पता है फ्रेंड्स। यदि वही वर्टिकल मिरर होता तो आपके लेफ्ट और राइट चेंज होते हैं, अपर और डाउन चेंज नहीं होते हैं, ये आपको मैंने बता दिया है। लेकिन फ्रेंड्स चलिए ये प्रैक्टिस सेट है, तो देखिए यदि ऐसा क्वेश्चन है और हॉरिजॉन्टल मिरर रखा हो तो जो ऊपर है वो जो ऊपर है वो नीचे आ जाएगा, जो नीचे है वो ऊपर आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके चार ऑप्शन है, आप देख लीजिए। तो पहला ऑप्शन देखिए, इसमें बीच का ही गलत है तो ए बिल्कुल गलत है। सी वाला ऑप्शन देखिए, ये भी गलत है, और डी ऑप्शन देखिए ये भी गलत है, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। आप देख लीजिए कि जो नीचे का पोर्शन है वो ऊपर चला गया है और जो ऊपर का पोर्शन था वो नीचे आ गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल इसमें करेक्ट है। इसमें कुछ बताने वाली चीज़ ही नहीं है कि हम आपको बताएं, आपको तो पता ही है कि जब हॉरिजॉन्टल हो तो अपर का नीचे और नीचे का ऊपर चला जाता है और लेफ्ट राइट कांस्टेंट यानी कि चेंज नहीं होता है, और वर्टिकल में जो होता है बिल्कुल इसका अपोजिट होता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स चौथा क्वेश्चन है जिसमें दो डाइस दिया गया है और पूछा जा रहा है कि चार का विपरीत क्या होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम पहले ये चेक कर लेते हैं कि क्या ये स्टैंडर्ड डाइस है या जनरल डाइस है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए ये तो आपका स्टैंडर्ड डाइस है क्योंकि इसके दो निकटवर्ती सतह का योग सात नहीं हो रहा है, लेकिन ये जो है आपका जनरल डाइस यानी कि तीन चार सात हो रहा है, यानी कि दो निकटवर्ती सतहों का योग सात हो रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि ये आपका क्या हो जाएगा, जनरल डाइस हो जाएगा।
जनरल डाइस हो जाएगा, यानी कि समान पासा हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपको पता है कि देखिए चार का अपोजिट पूछा जा रहा है तो दोनों डाइस में देखेंगे क्या कोई डिजिट एक हो कॉमन हो या दो डिजिट कॉमन हो, कि कैसे हम अपोजिट निकालेंगे फ्रेंड्स। यदि डाइस पढ़ना है तो प्लेलिस्ट में जाके आप डाइस पढ़ लीजिए, क्योंकि वहाँ मैंने स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक यानी ओपन डाइस तक पढ़ा दिया है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, आप चार को क्या करना है, कॉमन लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, और जहाँ से कॉमन लिया है उसी से हम क्लॉकवाइज जाएंगे, क्लॉकवाइज जाएंगे और जो कॉमन लिया है उसको हम बेस मानेंगे, यानी कि चार हो जाएगा। फिर क्लॉकवाइज आना है तो चार के बाद क्या आएगा, छः, फिर दो। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ भी चार को बेस मानना है, फिर चार हो जाएगा, फिर यहाँ तीन और फिर एक हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और पूछा जा रहा है कि चार का अपोजिट क्या होगा, तो देखिए जो डिजिट नहीं दिख रहा है वही आपका बेस का अपोजिट हो जाता है। जो आपने कॉमन ले लिया है, आपको पता है आपके डाइस में छः फलक होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, क्योंकि ये डिजिट में दिया गया है तो जब पाँच है तो छः होगा। ठीक है फ्रेंड्स, छः पाँच डिजिट आपको दिख रहे हैं, चार दो छः और तीन और एक। ठीक है, तो जो डिजिट आपको नहीं दिख रहा है वही आपके जो बेस कॉमन लिए हैं उसी का अपोजिट हो जाएगा, यानी चार का अपोजिट आपका क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन ये है कि दोपहर से लेकर मध्य रात्रि तक एक घड़ी की दोनों सुई, यानी कि सेकंड की सुई को छोड़ के दोनों सुई का मतलब घंटा और मिनट की सुई कितनी बार आपस में समकोण बनाती है। तो फ्रेंड्स मैंने क्लॉक में आपको बना बता दिया है कि घंटे और मिनट की सुई विपरीत दिशा में बारह घंटे या चौबीस घंटे में कितनी बार मिलती हैं, समकोण कितनी बनाती हैं और एक दूसरे के विपरीत कितनी बार होती हैं और संपाती कितना हो, कितनी बार होती है। तो ये सब मैंने आपको बता दिया है। लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है दोपहर से मध्य रात्रि तक, यानी कि बारह घंटे की बात हो रही है, बारह घंटे की बात हो रही है। तो घंटे और मिनट की सुई फ्रेंड्स बारह घंटे में बाईस बार और एक दिन यानी कि चौबीस घंटे में चौवालीस बार मिलती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा, आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स छठा क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा छठवां क्वेश्चन ये है कि किशोर जो है सुबह सात बजने से बीस मिनट पहले घर छोड़ता है। कब घर छोड़ता है? तो सात बजे में बीस मिनट पहले जो है किशोर घर छोड़ता है। किशोर घर छोड़ता है कब? सात बजे में बीस मिनट कम रहता है तब, यानी कि छः बज के चालीस ए एम पे, सुबह की बात हो रही है तो छः बज के चालीस ए एम पे वह घर छोड़ता है। फिर पच्चीस मिनट किरण के घर पहुंचता है। पच्चीस मिनट में, पच्चीस मिनट में वो किरण के घर पहुंचता है।
और वे पंद्रह मिनट में अपना नाश्ता करता है। पंद्रह मिनट में क्या है वो अपना नाश्ता करता है, यानी कि क्या हो जाएगा पाँच पाँच दस, दो एक तीन एक चार, यानी कि चालीस मिनट। वो किशोर घर छोड़ता है कब, छः चालीस मिनट पे। उसके बाद वो पच्चीस मिनट में किरण के घर जाता है और पंद्रह मिनट में नाश्ता करता है। टोटल टाइम कितना हो गया, चालीस मिनट। ठीक है फ्रेंड्स, आगे कहा जा रहा है कि और दफ्तर के लिए घर छोड़ता है जो अगला पैंतीस मिनट होता है, यानी कि चालीस मिनट के बाद वो अपना नाश्ता करने के बाद दफ्तर जाता है, तो दफ्तर जाने में पैंतीस मिनट लगते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, दफ्तर जाने में उसको, दफ्तर जाने में जाने में उसको जो टाइम लगता है वो कितना लगता है आपका 35 यानी कि 35 मिनट लगता है। अब पूछा जा रहा है कि किस समय वो दोपहर दफ्तर के लिए किरण का घर छोड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि 35 मिनट तो वो दफ्तर पहुंच चुका है तब की बात है। पूछा जा रहा है कि कब वो दफ्तर जाने के लिए किरण का घर छोड़ चुका था, यानी कि वो गया था कब, छः बज के चालीस मिनट पे। कब गया था फ्रेंड्स, छः बज के चालीस मिनट पे, और किरण के घर पहुंचा था पच्चीस मिनट पे। ठीक है, पच्चीस मिनट और पंद्रह मिनट नाश्ता किया था, यानी कि चालीस मिनट तक किरण के घर था, उसके बाद वो दफ्तर निकला था। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्या हो गया आपका चालीस मिनट। आप जोड़ लीजिए तो ये हो जाएगा आपका, चलिए ये चालीस हो गया, चालीस यानी एक घंटा इधर ले लेते हैं तो सात बज के बीस मिनट आपका हो जाएगा। यानी कि वो जब किरण का घर छोड़ा था उस समय सात बज के बीस मिनट ए एम हो रहा था। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि क्वेश्चन ये पूछा गया है कि किरण का घर जब छोड़ता है दफ्तर जाने के लिए, वो टाइम पूछा गया है फ्रेंड्स। इस ये तो 35 मिनट में दफ्तर पहुंच गया था, इससे हमें कोई मतलब नहीं था। तो आपका आंसर हो जाएगा सात बज के बीस मिनट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा ये है कि एक वायुयान में साठ व्यक्ति यात्रा कर रहे हैं, उनमें से पैंतीस अंग्रेजी बोलते हैं। आपके पैंतीस जो है आपके इंग्लिश बोलते हैं, पैंतीस क्या है आपके अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश बोलते हैं। फिर कहा जा रहा है कि बीस जो है आपके फ्रेंच बोलते हैं, आपके फ्रेंच जो है आपके बीस बोलते हैं। कितने बोलते हैं, बीस बोलते हैं। और दस दोनों में से कोई भाषा नहीं बोलते हैं, यानी कि फ्रेंच और इंग्लिश दोनों नहीं बोलते हैं, दस लोग नहीं बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि जो बोलने वाले हैं फ्रेंच इंग्लिश या फ्रेंच या इंग्लिश दोनों। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंच इंग्लिश या फ्रेंच या इंग्लिश बोलने वाले लोग कितने हो गए, जब दस लोग नहीं बोलते हैं और साठ ही लोग थे उस वायुयान में, तो आपके बोलने वाले लोग हो गए आपके पचास। ठीक है, अब पूछा जा रहा है कि उन व्यक्तियों की संख्या बताइए जो अंग्रेजी तथा फ्रेंच दोनों भाषा बोलते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको यही हो गया कि फ्रेंच प्लस फ्रेंच हो गया, ये इंग्लिश हो गया, प्लस फ्रेंच और ये इंग्लिश हो गया, और टोटल कितने लोग बोलते हैं, पचास लोग होते हैं। तो देखिए फ्रेंच का हो जाएगा, फ्रेंच आपके बीस लोग बोलते हैं, इंग्लिश जो है आपके थर्टी फाइव लोग लोग बोलते हैं, और फ्रेंच और इंग्लिश का आपको पता है कि ये दोनों कितने बोलेंगे, और टोटल कितना हो गया आपका, पचास हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए ये बीस और पैंतीस क्या हो जाएगा, पचपन। इधर आप पचास को ला दीजिए और फ्रेंच और इंग्लिश इधर आ गए, यहाँ माइनस प्लस कोई मतलब नहीं है, तो आपके फ्रेंच और इंग्लिश बोलने वाले लोग कितने हो जाएंगे, पाँच लोग हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि फ्रेंच और इंग्लिश बोलने वाले लोग कितने हो जाएंगे, पाँच लोग हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा ये है कि नीचे दिए गए कथनों को सही माने, भले ही वो सामान्य ज्ञात तथ्यों से भिन्न हो। उनके आगे दिए गए दो निष्कर्षों से यह निर्णय लें कि उनमें से कौन सा या से निष्कर्ष तार्किक रूप से कथनों का अनुसरण करता है या नहीं करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपकी कथन है कि सभी पैड्स पुस्तकें हैं। आपके कहा कहा जा रहा है कि सभी पैड्स जो हैं, सभी पैड्स जो हैं पुस्तकें हैं, यानी कि सभी पुस्तकों के अंदर कौन आता है, पैड्स। ये क्या हो गया आपका पुस्तक। कहा जा रहा है कि सभी पैड्स जो हैं पुस्तक हैं और सभी पुस्तकें कागज़ हैं, यानी कि सभी पुस्तकें जो हैं आपका कागज़ है, यानी कि कागज़ के अंदर आपका पैड्स भी है और पुस्तक भी है। आपका ये कहा जा रहा है कि निष्कर्ष कि सभी कागज़ पुस्तकें हैं, तो सभी कागज़ फ्रेंड्स पुस्तकें नहीं हैं। ये कहा जाता कि सभी पुस्तकें कागज़ हैं तो सही रहता, क्योंकि कागज़ के अंदर पुस्तक है, ना कि पुस्तक के अंदर कागज़ है। लेकिन कहा जा रहा है कि सभी कागज़ पुस्तक है, तो बिल्कुल नहीं फ्रेंड्स, आपका पुस्तक इतना ही है और कागज़ पूरा बड़ा है, तो सभी कागज़ जो है पुस्तक नहीं है। ऑप्शन नंबर एक जो है आपका पहला जो है गलत हो गया। दूसरा चेक करते हैं अपना निष्कर्ष, तो दूसरा है कि सभी पैड्स कागज़ हैं, तो बिल्कुल फ्रेंड्स दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है, क्योंकि पैड्स जो है कागज़ के अंदर आता है, तो सभी पैड्स जो आपके कागज़ हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल करेक्ट है। तो चलिए देखते हैं कौन सा इसमें ऑप्शन सही है। तो आपका ऑप्शन जो हो जाएगा डी हो जाएगा, जिसमें कहा जा रहा है कि केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। तो क्वेश्चन हमारा ये है कि अभिनव और बरानी गोल्फ और वॉलीबॉल खेलते हैं।
क्रिश और देव टेनिस और क्रिकेट खेलते हैं। बरानी और क्रिकेट क्रिकेट सॉरी बरानी और क्रिस क्रिकेट और वॉलीबॉल खेलते हैं। अभिनव और देव गोल्फ और टेनिस खेलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि इसमें खिलाड़ी हैं और उसमें कौन कौन से खेल खेले गए हैं यहाँ मैंने लिख दिया है। आपके खिलाड़ी जो हैं आपके चार हैं और चारों जो हैं आपके खेल खेल रहे हैं। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो कहा जा रहा है कि अभिनव और बरानी गोल्फ और वॉलीबॉल खेलते हैं। अभिनव और बरानी जो है दोनों गोल्फ भी खेलते हैं और दोनों वॉलीबॉल भी खेलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे कहा जा रहा है कि क्रिस और देव टेनिस और क्रिकेट दोनों खेलते हैं। क्रिस और देव, यहाँ है क्रिस और देव टेनिस दोनों खेलते हैं और दोनों आपके वॉलीबॉल भी खेलते हैं। सॉरी, क्रिस और क्रिस और देव जो है टेनिस और क्रिकेट, क्रिस और देव टेनिस और क्रिकेट खेलते हैं। तो देखिए क्रिश और देव दोनों ने टेनिस भी खेला और दोनों ने क्रिकेट भी खेला। आगे कहा जा रहा है कि बरानी और क्रिस क्रिकेट और वॉलीबॉल दोनों खेलते हैं। तो यहाँ है बरानी, बरानी जो है आपका क्रिकेट भी खेलता है और वॉलीबॉल तो वो पहले ही खेल रहा है बरानी। और कहा जाए कि क्रिस जो है क्रिकेट और वॉलीबॉल दोनों खेलता है। तो क्रिस जो है क्रिकेट तो पहले ही खेल रहा है, यानी कि वॉलीबॉल भी इसमें खेल रहा है। तीसरा कहा जा रहा है कि अभिनव और देव गोल्फ और टेनिस खेलते हैं। अभिनव यहाँ है और देव यहाँ है, जो टेनिस और गोल्फ दोनों खेलते हैं। तो आपके टेनिस देव यहाँ खेलेगा और टेनिस अभिनव भी खेलेगा। और गोल्फ कहा जा रहा है तो गोल्फ अभिनव पहले ही खेल रहा है और देव भी आपका गोल्फ खेलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गए आपके कि कौन कौन जो है आपके क्या क्या खेल खेल रहे थे। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो टेनिस, वॉलीबॉल और गोल्फ खेलता है वो कौन है? जो आपका गोल्फ भी खेलता हो, टेनिस भी खेलता हो और वॉलीबॉल भी खेलता हो। तो देखिए अभिनव ही पहले ही लाइन पे है कि अभिनव जो है गोल्फ भी खेलता है, वॉलीबॉल भी खेलता है और टेनिस भी खेलता है। यानी कि आपका तीनों खेल जो खेलने वाला है वो आपका हो जाएगा अभिनव, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी फ्रेंड्स बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, जो कि मैंने आपको एंगल निकालना क्लॉक में बता दिया है। तो चलिए आपका क्वेश्चन ये है कि सायकाल साढ़े आठ बजे, सायकाल क्या है, साढ़े आठ बजे, साढ़े आठ बजे घड़ी के घंटे और मिनट के सुइयों के बीच का कोण क्या होगा फ्रेंड्स। तो मैंने ये बता दिया था कि एंगल निकालने के लिए होता है three sorry thirty H minus ग्यारह बाई टू इंटू एम। ठीक है, एच का मतलब आवर यानी कि घंटा, एम का मतलब मिनट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो जाएगा तीस इंटू घंटा की जगह पे आपका आठ हो जाएगा, माइनस ग्यारह बाई टू इंटू एम के जगह आपका तीस हो जाएगा और ये हो जाएगा पंद्रह दूना के तीस, ये हो जाएगा तीन नवाड़े के चौबीस यानी कि दो सौ चालीस माइनस ग्यारह और पंद्रह का मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ पैंसठ हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो दस में से पाँच जाएगा पाँच, तेरह में से छः जाएगा सात और ये आपका एंगल निकल जाएगा सेवेंटी फाइव डिग्री, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखा जाए तो अगला क्वेश्चन आपका ये है कि 22.5 मीटर लंबी एक छड़ है, 22.5 मीटर एक लंबी छड़ है, छड़ है, ठीक है। एक छड़ को 45 सेंटीमीटर लंबाई वाले कितने टुकड़े काटे जा सकते हैं? यानी कि फ्रेंड्स एक छड़ जो है वो 22.5 मीटर की छड़ है और उसका एक टुकड़ा जो है वो 45 सेंटीमीटर का है। तो पूछा जा रहा है कि ये छड़ जो है उसमें कितने टुकड़े आप बना सकते हैं। तो आपको देखिए फ्रेंड्स, ये छोटा टुकड़ा है वो सेंटीमीटर में है और जो ये बड़ा वाला लंबा छड़ है वो मीटर में है। तो फ्रेंड्स आपको पता है कि एक मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर होता है, एक मीटर बराबर जो होता है वो 100 सेंटीमीटर होता है। तो आपको 22.5 को सेंटीमीटर में चेंज करना है, तो ये आपका हो जाएगा बाईस पचास। ठीक है, ये आपका हो गया टोटल लंबाई, जो एक छड़ की लंबाई जो थी वो 2250 में सेंटीमीटर में हो गया। और कहा जा रहा है कि एक छड़ जो है उसका एक टुकड़ा जो है 45 सेंटीमीटर का है, तो उसमें आप कितने टुकड़े कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो टोटल छड़ की लंबाई है उसी में एक जो छड़ का टुकड़ा है उससे भाग दे दीजिए, आपका ये 45 सेंटीमीटर हो जाएगा। आपका यूनिट सेम होना चाहिए क्योंकि जब ये सेंटीमीटर में है और ये मीटर में है तो वो गलत हो जाएगा, आपका यूनिट सेम होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए काटते हैं इसको। तो पाँच नवा पैंतालीस, ये हो जाएगा पाँच चौके बीस, फिर पचे पच्चीस, ये हो गया जीरो। ठीक है, फिर नौ पचे पैंतालीस, ये हो जाएगा पचास, यानी कि आपका इसमें जो टुकड़ों की संख्या हो जाएगी वो छड़ की टुकड़ों की संख्या फ्रेंड्स पचास हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारा ये है कि एक कैंटीन को एक सप्ताह में 28 किलोग्राम यानी शक्कर की आवश्यकता होती है। यानी फ्रेंड्स एक कैंटीन में जो है सात दिन में 28 किलोग्राम चीनी यानी कि शक्कर की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो मार्च और अप्रैल महीनों के लिए उसे कुल कितने किलोग्राम शक्कर की आवश्यकता होगी? तो देखिए फ्रेंड्स कहा गया एक सप्ताह, यानी कि पता है कि एक सप्ताह में आपके कितने दिन होते हैं, तो सेवन डेज होते हैं और सात दिन में उस मेस को कहिए या कैंटीन को कहिए 28 केजी चीनी लगते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो जब सात दिन में उसको 28 केजी लगते हैं तो एक दिन में उसको कितने चीनी लगेंगे?
तो 28 बटे सात यानी कि सात चौक अट्ठाईस, चार के जी लगेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। सात दिन में उसको 28 किलो चीनी लगता है तो एक दिन में उसको चार किलो चीनी लगेगा। फिर कहा जा रहा है कि मार्च और अप्रैल के महीनों में उसको टोटल चीनी कितना लगेगा उस कैंटीन में, तो आपको पता है फ्रेंड्स मार्च जो है वो इकतीस माह, इकतीस मही, इकतीस दिन का महीना होता है और अप्रैल जो होता है वो आपका तीस दिन का होता है, ठीक है। ये हो गया मार्च प्लस अप्रैल, ठीक है। ये होगा आपका 31 माह का दिन होता है, 31 दिन का महीना होता है और अप्रैल जो होता है आपका 30 दिन का महीना होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो 31 और 30 क्या हो जाएगा, इकसठ डेज। और आपको पता है एक दिन में कितनी चीनी का खर्चा है, चार किलो का, तो इकसठ गुणे चार आप कर दीजिए, चार एकम में चार और चार छके चौबीस, ठीक है, यानी दो सौ चौवालीस, दो सौ चौवालीस किलोग्राम चीनी का यूज होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका करेक्ट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपके इकसठ दिन में दो सौ चौवालीस के जी चीनी आपका लगेगा कैंटीन में, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखा जाए तो अगला क्वेश्चन हमारा ये है कि रविवार सप्ताह में हर दिन 350 मीटर और रविवार के दिन 500 मीटर दौड़ता है, ठीक है फ्रेंड्स। यानी रवि जो है सप्ताह में जो संडे के दिन जो है वो 500 मीटर दौड़ता है और जो छः दिन बचता है, आपको पता है एक सप्ताह में सात दिन होता है, जिसमें रवि जो है संडे के दिन 500 मीटर दौड़ता है और छः दिन जो है वो 350 मीटर दौड़ता है। अगर सप्ताह सोमवार से प्रारंभ होता है तो दो सप्ताह में रवि कितने किलोमीटर दौड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए टोटल पूछा जा रहा है तो आपको दो सप्ताह की बात की जा रही है, कितनी, दो सप्ताह की बात की जा रही है और दो सप्ताह में कितने दिन होंगे फ्रेंड्स, तो एक सप्ताह में सात दिन होंगे तो दो सप्ताह में आपके चौदह दिन हो जाएंगे, ठीक है। चौदह दिन में आपके दो संडे आएंगे, दो संडे आएंगे तो यहाँ दो और संडे के दिन वो 500 मीटर दौड़ता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चौदह में से दो दिन गया, बचा कितना, बारह दिन। अब बारह दिन दो जो है वो 350 मीटर दौड़ता है। ये हो जाएगा आपका क्या, एक हज़ार, ये हो जाएगा जीरो, बारह पचे साठ, कैरी आपका छः, बारह कहीं छत्तीस और छत्तीस छः हो जाएगा आपका बयालीस, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपका प्लस का साइन है और ये एक हज़ार है, ये हो जाएगा जीरो जीरो दो और चार एक पाँच, यानी कि वो बावन सौ मीटर आपका दौड़ता है। यानी कि टोटल दो सप्ताह में रवि जो है बावन सौ मीटर दौड़ता है। तो ऑप्शन देखिए, अच्छा तो ऑप्शन जो है आपको किलोमीटर में है फ्रेंड्स, तो एक किलोमीटर बराबर क्या हो जाता है, एक हज़ार मीटर, तो आप तीन के बाद दशमलव लगा दीजिए, यानी कि पाँच दशमलव दो किलोमीटर वो दो सप्ताह में दौड़ता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए।
चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि तीन घंटियां एक साथ आठ बजे बजती हैं। तीन घंटियां जो हैं जो एक साथ आठ बजे बज चुकी हैं, ठीक है, आठ बजे बजती हैं। कहा जा रहा है कि तीन घंटियां क्रमशः आठ, दस एवं बीस, क्या है, आठ है, दस है एवं बीस है, ठीक है फ्रेंड्स। इसका आप एलसीएम ले लीजिए तो इसका एलसीएम क्या हो जाएगा आपका चालीस हो जाएगा, ठीक है। आप नॉर्मल जैसे लेते हैं वैसे भी ले सकते हैं, ये बीस चालीस हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, पाँच से कर लीजिए, पाँच दूना के दस, पाँच चौके बीस, फिर दो से कर लीजिए, दो चौके आठ, दो एकम में दो, दो दूना के चार, फिर आप दो से दो दूना के चार, दो एकम में दो, फिर दो से, ठीक है, यानी दो दूना चार दूना आठ पचे चालीस, आपका चालीस एलसीएम आ जाएगा। यानी कि जो वो आठ बजे बजती थी वो चालीस मिनट पे, ये जो घंटियाँ जो हैं वो चालीस चालीस मिनट पे बजेंगी। तो एक बार आठ बजे बजी है तो दूसरी बार क्या कब बजेगी, तो आठ बज के चालीस मिनट पे बजेगी। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ ऑप्शन है दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे और दो बजे, ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे आपके ऑप्शन है। तो एक बार जो बजेगी तो वो आठ बजे बज चुकी है, एक आठ बजे बज चुकी है, दूसरी बार जब बजेगी तो आठ बज के चालीस मिनट पे बजेगी, जो कि ऑप्शन में नहीं है। तीसरी बार बजेगी फ्रेंड्स तो आपकी नौ बज के बीस मिनट पे बजेगी, क्योंकि चालीस मिनट बाद ही तो बज रही है, चालीस मिनट के अंतराल पे ही वो बज रही है। फिर यदि बजेगी तो दस बजे बजेगी, तो यानी कि ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स अगर तीसरी बार जब बजेगी तो दस बजे बजेगी, आपका ऑप्शन में दस बजे दिया गया है तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। चलिए फ्रेंड्स आज का पंद्रहवां क्वेश्चन यानी कि आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो लास्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि एक चींटी तीन मीटर चलती है और फिर चार मीटर ऊंचे एक ब्रिज पर चढ़ती है, अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है। ठीक है फ्रेंड्स, एक चींटी जो है, यहाँ मानिए कि यहाँ चींटी है, यहाँ से तीन मीटर पहले चलती है, फिर उसके बाद चार मीटर एक ब्रिज पे चढ़ती है, चार मीटर ब्रिज पे चलती है। अब कहा जा रहा है कि वो चींटी जब यहाँ पे चढ़ गई है अपने मूल स्थान पे कैसे आए, कितनी दूरी पे है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि ये इसकी दूरी पूछा जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको पाइथागोरस प्रमेय पता है, तो इसकी दूरी हो जाएगी आपका अंडर रूट में चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, ये हो जाएगा सोलह प्लस तीन का स्क्वायर नौ, और ये हो जाएगा अंडर रूट में पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल करेंगे तो आपका पाँच हो जाएगा, यानी कि पाँच मीटर दूरी पर है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आज के क्लास में हमारे पंद्रह क्वेश्चन थे जो कि रेलवे में पूछे गए थे फ्रेंड्स। तो चलिए, यदि आपको क्लास अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you friends.